नमस्कार जोहार, चलिए देखते हैं छत्तीसगढ़ की 10 फटाफट बड़ी खबरों को। महिलाएं शराबबंदी पर दोनों हाथ उठाती हैं और गुड़ाखू पर चुप हो जाती हैं। नशा मुक्त छत्तीसगढ़ अभियान में बोले सीएम भूपेश। सीएम bhupesh baghel ने राजधानी रायपुर के प्रजापिता ब्रह्मकुमारी ईश्वरी विश्वविद्यालय शांति सरोवर में नशा मुक्ति अभियान की शुरुआत की। इस अभियान की शुरुआती कार्यक्रम में सीएम भूपेश ने कहा कि साल 2018 में महिलाओं का दबाव था कि प्रदेश में शराबबंदी हो, उनकी सभा में थे, हमने भी घोषणा कर दी। इसके अलावा भेंट मुलाकात में भी शराबबंदी की मांग होती है। सीएम भूपेश ने कहा कि इसके लिए केवल सरकार की जिम्मेदारी नहीं है। उन्होंने कहा कि महीनों के लॉकडाउन में लोग शराब का इंतजाम कर रहे थे, कुछ नहीं मिला तो सैनिटाइजर पी गए। इसके बाद मेरी हिम्मत नहीं हुई कि मैं शराबबंदी की घोषणा कर दूं। सीएम भूपेश ने युवाओं को दी सौगात, आईटीआई प्रशिक्षण अधिकारियों के पद बढ़ाए गए। छत्तीसगढ़ के सीएम bhupesh baghel ने युवाओं को लेकर बड़ी घोषणा की है। सीएम ने युवाओं के हित में आईटीआई के प्रशिक्षण अधिकारियों की भर्ती के लिए पदों की संख्या तीन सौ छियासठ से बढ़ाकर अब 920 कर दी गई है। प्रशिक्षण अधिकारियों की 920 पदों पर भर्ती की जाएगी। संचालक रोजगार प्रशिक्षण ने इस संबंध में नया विज्ञापन जारी कर दिया है। जो कैंडिडेट्स आवेदन कर चुके हैं उन्हें दोबारा आवेदन करने की जरूरत नहीं है। इन पदों पर भर्ती छत्तीसगढ़ के मूल निवासी कैंडिडेट्स की होगी। छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल के माध्यम से इन पदों पर भर्ती की जाएगी। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 8 मई से शुरू हो चुकी है। कर्नाटक में खुली राहुल गांधी की मोहब्बत की दुकान, छत्तीसगढ़ में इस बार 75 पार। छत्तीसगढ़ के लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी एवं ग्राम उद्योग मंत्री जगत गुरु रुद्र कुमार ने कर्नाटक चुनाव के नतीजे पर कहा कि यह राहुल गांधी जी के भारत जोड़ो यात्रा का परिणाम है। शुरुआत दक्षिण के कर्नाटक से हुई है, अब पूरे देश में जीत का डंका बजेगा। मंत्री जगत गुरु गुरु रुद्र कुमार ने कहा कि इस बार कर्नाटक विधानसभा चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का कोई जादू नहीं चला, जबकि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी जी के प्रभाव का परिणाम आज देश की जनता के सामने है। कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने और पार्टी के पदाधिकारियों ने कर्नाटक में जो मेहनत की उसका परिणाम है कि आज पूर्ण बहुमत से ज्यादा कांग्रेस ने जीतकर सरकार बनाने की पूरी तैयारी कर ली है। अब रायपुर जिले में 10 मिनट के भीतर आएगी एम्बुलेंस, घायलों को 20 मिनट के भीतर ट्रामा सेंटर पहुंचाने का लक्ष्य। प्रदेश में चार महीनों के भीतर 2100 से अधिक व्यक्ति सड़क दुर्घटनाओं में काल के गाल में समा चुके हैं। सड़क दुर्घटना में घायल लोगों के अस्पताल पहुंचते पहुंचते सांस न उखड़े, इसलिए अब 10 मिनट के भीतर एम्बुलेंस और 20 मिनट के भीतर घायलों को ट्रामा सेंटर पहुंचाने के लक्ष्य को गंभीरता से पालन करने का निर्णय लिया गया है। लक्ष्य यह है कि प्रदेश के किसी भी कोने पर सड़क दुर्घटना में घायलों को तत्काल चिकित्सा सुविधा दिलाई जा सके। इसी उद्देश्य के तहत ऐसे जिले जहां ज्यादा सड़क दुर्घटना हो रही है, वहां 12 अलग अलग जिला चिकित्सालयों को आधुनिक ट्रामा सेंटर में तब्दील करने के साथ ही 20 दुर्घटना जन्य स्थानों पर स्टेबलाइजेशन सेंटर बनाने का लक्ष्य रखा गया है।
राजीव गांधी किसान न्याय योजना से किसान हो रहे खुशहाल। छत्तीसगढ़ में किसानों को उनकी उपज की सही कीमत दिलाने के लिए राजीव गांधी किसान न्याय योजना संचालित है। प्रदेश में किसानों को पिछले चार वर्षों में अठारह करोड़ रुपए की इनपुट सब्सिडी दी जा चुकी है। राज्य के अन्नदाताओं की बेहतरी और उनकी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने राज्य सरकार ने किसानों से प्रति एकड़ बीस कुंटल धान की खरीदी करने का निर्णय लिया है। योजना से प्रोत्साहित होकर रायगढ़ जिला स्थित ग्राम बोंदा विकासखंड पुसौर के किसान श्री तेजराम गुप्ता द्वारा अपने खेतों में सूरजमुखी की फसल लगाकर दोहरा लाभ ले रहे हैं। 27 से 29 मई तक होगी राज्य स्तरीय रामायण प्रतियोगिता। संस्कृति मंत्री ने तैयारी का लिया जायजा। तहसील जिला के बाद अब राज्य स्तरीय रामायण प्रतियोगिता के लिए तारीखें तय हो चुकी हैं। राजधानी में 27 से 29 मई तक तीन दिवसीय राज्य स्तरीय मानस मंडली प्रतियोगिता होगी। इस प्रतियोगिता में प्रत्येक जिले से प्रथम स्थान प्राप्त करने वाली मंडलियां शामिल होंगी। संस्कृति मंत्री अमरजीत भगत ने अपने निवास स्थान में विभागीय समीक्षा के दौरान विभागीय कार्यों व आयोजन की तैयारियों का जायजा लिया। बैठक में संस्कृति विभाग के संचालक विवेक आचार्य ने बताया कि राजधानी में डे भवन में स्वामी विवेकानंद स्मृति संस्थान की स्थापना और मानव संग्रहालय के निर्माण के लिए वित्त विभाग से मंजूरी प्राप्त हो गई है। मुख्यमंत्री की घोषणा के अनुरूप माता कौशल्या महोत्सव का सफल आयोजन हाल ही में चंद्रखुरी में किया जा चुका है। छत्तीसगढ़ के हर जिलों में आयोजित होगा ग्रीष्मकालीन खेल प्रशिक्षण शिविर। खेल एवं युवा कल्याण संचालनालय के द्वारा राज्य के सभी जिले के मुख्यालयों एवं विकासखंड मुख्यालयों में तीस दिवसीय ग्रीष्मकालीन खेल प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया जा रहा है। मुख्यमंत्री bhupesh baghel के नेतृत्व एवं खेल एवं युवा कल्याण मंत्री उमेश पटेल के मार्गदर्शन में प्रदेश में खेल गतिविधियों को बढ़ावा देने, अधोसंरचना और सुविधाओं के विकास और खिलाड़ियों को प्रशिक्षण प्रोत्साहन देने का कार्य किया जा रहा है। छत्तीसगढ़ सरकार खेल प्रतिभाओं को तराशने और उन्हें प्रोत्साहित करने के लिए विगत साढ़े चार वर्षों से कार्य करते हुए छत्तीसगढ़िया ओलंपिक और युवा महोत्सव जैसे प्रदेश स्तरीय वृहद आयोजन भी कर रही है। जिलों में होंगे नर्सिंग परीक्षा के लिए केंद्र, 28 मई तक कर सकते हैं आवेदन। छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल द्वारा नर्सिंग पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए सभी जिलों में परीक्षा केंद्र होंगे। इसके लिए व्यापम ने दिशा निर्देश जारी किए हैं। बता दें, पूर्व वर्ष में पांच जिलों में परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। सभी जिलों में परीक्षा केंद्र होने से छात्रों को दूर केंद्रों में नहीं आना पड़ेगा। बता दें, बीएससी नर्सिंग, एमएससी नर्सिंग और पोस्ट बेसिक नर्सिंग की परीक्षा चौबीस जून को होगी। परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन तेरह मई से शुरू हो चुका है। फॉर्म भरने की अंतिम तिथि अट्ठाईस मई है। त्रुटि सुधार के लिए उनतीस मई तक का समय दिया गया है। छत्तीसगढ़ में गर्मी ने किया बेहाल, पारा तिरालीस डिग्री पार। छत्तीसगढ़ में झुलसाने वाली गर्मी का दौर शुरू हो गया है। अधिकतम तापमान सक्ती और तिल्दा में तिरालीस दशमलव छह डिग्री था। दोपहर की चिलचिलाती धूप अब चुभने लगी है। प्रदेश में चक्रवात का असर कम होते ही मौसम में बदलाव शुरू हो गया है। रायपुर में आज सुबह से सामान्य से डेढ़ डिग्री तापमान बढ़ा हुआ है। अगले तीन दिन में तीन डिग्री तक तापमान बढ़ने की संभावना है।
केंद्रीय कर्मचारियों को मिलेगा बड़ा गिफ्ट। सरकार कर्मचारियों को बम्पर गिफ्ट देने की योजना बना रही है। उम्मीद जताई जा रही है कि महंगाई के मद्देनजर सरकार डीए में चार फीसदी की बढ़ोतरी कर सकती है। अगर महंगाई भत्ता बढ़ता है तो केंद्रीय कर्मचारियों को दिवाली से पहले बड़ा गिफ्ट माना जाएगा। सरकार ने मार्च में ही डीए में चार प्रतिशत की बढ़ोतरी की थी। बढ़ोतरी के साथ ही कर्मचारियों का डीए बयालीस फीसदी हो गया है। अगर सरकार जुलाई में फिर से डीए हाइक करने का मूड बना रही है तो यह बढ़कर छियालीस फीसदी से अधिक हो जाएगा। इससे केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी में अच्छी खासी बढ़ोतरी हो जाएगी। ये तो थी आज की बड़ी खबरें। डेली खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।